Hello everyone, welcome back to my channel. अब जो झारखंड में नए प्रशिक्षित सहायक शिक्षकों की नियुक्ति होगी तो उनका जो शुरुआती वेतन है वो पंद्रह हज़ार तक कम हो जाएगा। शिक्षकों की नौकरी में अब पहले जैसी रौनक कहेंगे सो रौनक नहीं रहने वाली है। सम्मान भले ही मिलता है, लेकिन पैसा जो है कम होता दिख रहा है। राज्य में व्यापक स्तर पर शिक्षक बहाली की तैयारी की जा रही है। इससे पूर्व नियमावली में भी संशोधन किया जा चुका है। झारखंड शिक्षक नियोजन का, शिक्षक नियुक्ति का जो नियमावली था उसमें संशोधन हो चुका है और सबसे बड़ा झटका शिक्षकों के शुरुआती वेतनमान में मिल सकता है। शिक्षकों के लिए शुरुआती ग्रेड पे पहले की तुलना में कम कर दिया गया है। इससे इतना तो तय है कि प्राइमरी स्कूल में नियुक्त होने वाले शिक्षकों को पहले के शिक्षकों के मुकाबले प्रारंभिक वेतन मद में दस हजार से पंद्रह हजार रुपये तक कम मिलेंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की प्रस्तावित नियमावली में इंटर प्रशिक्षित शिक्षकों के शुरुआती ग्रेड पे बयालीस सौ की जगह चौबीस सौ कर दिया गया है। इस हिसाब से पूर्व में जहां नवनियुक्त प्रारंभिक शिक्षकों को पैंतीस हजार चार सौ रुपये प्रारंभिक वेतन मिलता था, वहीं अब यह आंकड़ा पच्चीस हजार पाँच सौ के करीब होगा। वेतनमान के साथ साथ डीए में भी इसी प्रकार की गिरावट होगी। इसी प्रकार स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों के लिए शुरुआती ग्रेड पे छियालीस सौ रुपये से कम करते हुए अट्ठाईस सौ रुपये कर दिया गया है। नई नियमावली के अनुसार राज्य में अब दो प्रकार इंटर प्रशिक्षित और स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक नियुक्त होंगे। नई नियमावली में इनका वेतनमान कम कर दिया गया है। झारखंड से पहले इस तरह का बदलाव बिहार और उत्तर प्रदेश में हो चुका है। दूसरी ओर पूर्व से नियुक्त शिक्षकों के वेतन पर इस नियमावली का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। मतलब जो नया नियुक्ति होगा उन्हीं पे इसका प्रभाव पड़ेगा, पहले से जो लोग नियुक्त है उन पे इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलती हूँ फिर आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।